एक घने जंगल में एक बहुत बड़ा और खतरनाक शेर रहता था वह शिकार करना पसंद करता था वह रोज एक या दो नहीं बलकि बहुत सारे जानवरों को खाता था सभी जानवर उससे डरते थे उन्हें डर था कि एक तिन इस जंगल में एक भी जानवर नहीं बचेगा हमें क्या करना चाहिए? हमें शेर के पास जाना चाहिए और इसके बारे में बात करनी चाहिए इसलिए डरे हुए जानवर धीरे धीरे शेर के गुफा की तरफ बढ़ते रहे उन्हें देखकर शेर आश्चरे चकित हो गया तुम सब यहां क्यों आए हो क्या बात है बंदर ने कापते हुए कहा महराज आप रोज अपनी जरूरत से ज्यादा शिकार करते हैं और आप उन सब को खाते भी नहीं जिसके कारण जंगल में बहुत कम जानवर बचे है क्या आप जानते हैं कि यह कितना खतरनाक है कैसा खतरा शेर बोला अकर ऐसा चलता रहा तो सिर्फ आप ही जंगल में बचेंगे बंदर ने कहा महराज यदि हम सब ही नहीं रहेंगे तो आप किस पर राज करेंगे हाँ हाँ मैं बिना भोजन के नहीं रह सकता श्रीमान हमारे पास एक योजना है इसलिए आपको भोजन के लिए घबराने की जरूरत नहीं है प्रति दिन हम आपको एक जानवर खाने के लिए भेज देंगे और अब आपको शिकार करने की कोई अवशक्ता नहीं है शेर ने सोचते हुए कहा तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो मुझे तुम्हारी योजना पसंद आई लेकिन यदि तुम लोग अपना वादा ना निभा सके तो तुम सबको मैं मार दूँगा जंगल के जानवरों के पास कोई और उपाय नहीं था इसलिए वह सब राजी हो गए और वहां से चले गए उस दिन से रोज एक जानवर को चुन कर शेर को खाने के लिए भेजा जाने लगा कुछ दिनों के बाद एक खरगोश की बारी आई खरगोश बहुत छोटा था लेकिन बहुत चालाग था उसने सोचा मैं इतना मूर्क तो नहीं हूँ कि मैं शेर का भोजन बनूँ मैं सभी जानवरों को भी सहायता कर सकता हूँ खरगोश एक गहरी सोच में डूब गया अचानक भे खुशी से उचल पड़ा और बोला यह एक अच्छी योजना है और शायद यह काम भी करेगी वह दोपहर बाद शेर के पास पहुँचा शेर बहुत भूखा था उसने अभी तक कुछ भी नहीं खाया था जब उसने खरगोश को देखा तो वह गुस्से से भर गया शेर बोला किस मूर्ख ने तुमें यहां भेजा है तुम बहुत ही छोटे हो और बहुत देर से आये हो मैं जंगल के सभी जानवरों को माल डालूँगा खरगोश से चुकाते हुए बोला महराज मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ खृप्या दूसरे जानवरों से गुस्सा ना हो वे जानते थे कि मैं बहुत छोटा हूँ इसलिए उन्होंने पाच खरगोश भेजे थे शेर ने पूछा तो बाकी चार कहा है हमें रास्ते में एक बड़ा शेर मिल गया था वे चारों खरगोश खा गया मैं बहुत मुश्किल से बच निकला यह सुनते ही शेर गुस्से से भर गया और बोला दूसरा शेर कहां है वे तुमने उसे कहां देखा खरगोश बोला महराज वे शेर बहुत बड़ा है वे एक कुफा में रहता है जो की जमीन में काफी गहरी है वे मुझे भी मारना चाहता था लेकिन मैंने कहा श्रीमान आप चार खरगोश खा चुके है जो की हमारे महराज का भोजन था जब उन्हें यह पता चलेगा वे बहुत गुस्सा होंगे और आपको मार डालेंगे दूसरे शेर ने कहा कौन है तुम्हारा महराज और मैंने जवाब दिया हमारा राजा एक बड़ा शेर है और वे गुस्से में बोला अरे मूर्क इस जंगल में सिर्फ मैं ही राजा हूँ उस शेर को एक बार मेरे पास लेकर आओ मैं उसे दिखाऊंगा कि असली राजा कौन है महराज उसने मुझे आपको बुलाने के लिए भेजा है शेर बोला वे है मूर्क शेर कहा है मुझे एक बार उसके पास ले चलो मैं उसे मार डालूंगा और उसके शरीर की एक एक हड़ी तोड़ दूंगा आईए महराज मेरे पीछे आईए जैसे कि उसने सोचा था वे है शेर को एक गहरे कुए पर ले गया श्रीमान वे है शेर इस गुफा में रहता है जरा संभल कर वे है आप पर हमला भी कर सकता है वे है कहा है और दिखाई क्यों नहीं देता महराज शायद वे है इस गुफा में कहीं छुपा हुआ है और आपसे डर गया है शेर कुए पर गया और अंदर देखा उसने अपना ही चहरा कुए में देखा और तेजी से दहाडने लगा उसने सोचा कि वह कोई और शेर है और तभी वह अपनी परचाई को दूसरा शेर समझ कर उसे मारने के लिए कुए में कूद पड़ा वह गहरे पानी में गिर गया और मर गया खरगोश बहुत खुश हुआ आखिरकार वह खतरनाक शेर मर गया जब दूसरे जानवरों ने यह सूचना सुनी तो वह खुशी से जोची इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि आदमी शकल से नहीं अकल से बड़ा होता है